जम्मू कश्मीर के तमाम वो एस्पिरेंट्स जो मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, पहले सरकारी नौकरियों के लिए aspirant, Jammu Kashmir public service commission की नौकरियों के लिए मुख्यमंत्री का दफ्तर कहते हैं, अब उस नौकरी के भी बहुत सारे दावेदार तैयार हो गए हैं। भारतीय जनता पार्टी में भी कम से कम पांच दावेदार चीफ मिनिस्टर के हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस में एक दावेदार चीफ मिनिस्टर की कुर्सी का है और उसका कारण भी यह है कि परिवार जिस पार्टी में हो उस परिवार में परिवार का ही आदमी बड़ा आदमी होता है। पीडीपी में भी एक दावेदार, जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी में भी एक दावेदार, पीपल्स कॉन्फ्रेंस में भी मुख्यमंत्री के पद का एक दावेदार, इसी तरीके से कांग्रेस में भी मुख्यमंत्री पद के कई दावेदार, क्योंकि दो ही पार्टियां यहां पर जो नेशनल लेवल की पार्टियां हैं। अब इन एस्पिरेंट्स को जिस कुर्सी के लिए सब मारामारी है, और आपको जानकर हैरानी होगी कि एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में बीजेपी के 12-12, 13-13 कैंडिडेट हैं। कुछ डिक्लेयर हो चुके हैं और कुछ डिक्लेयर होने वाले हैं। इसी तरीके से कांग्रेस का भी यही हाल है कि उनके पास भी काफी दावेदारी है, लेकिन वो इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि कब बीजेपी के इतने दावेदारों में से कोई एक दावेदार उधर से निकले और बीजेपी में आ जाए। नेशनल कॉन्फ्रेंस में भी सिंगल सिंगल दावेदारी है, पीडीपी में भी सिंगल सिंगल दावेदारी है और बाकी पार्टियों में भी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का जरा मसला बिल्कुल बाकी पार्टियों से मुख्तलिफ है, क्योंकि जो भी शख्स बीजेपी के साथ जुड़ा हुआ उसको लगता है हम सत्ता में आने वाले हैं, तो इसीलिए हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में पांच पांच छह छह दावेदार हैं। लेकिन बात मुख्यमंत्री के पद के दावेदार की। अब 5 अगस्त 2019 के बाद का जम्मू कश्मीर का मुख्यमंत्री कैसा होगा, इसको लेकर पिछले दिनों transaction of business of the government of union territory की कैसे कामकाज होगा जम्मू कश्मीर की यूनियन टेरिटरी में, इसके लिए कानूनों के अंदर संशोधन किया गया और वावेला हुआ। वुकला हजरात जो अलग अलग पार्टियों में इंपॉर्टेंट पोजीशंस पर हैं, उन्होंने भी इस बात पर जबरदस्त शोर किया कि जनाब आपने मुख्यमंत्री की ताकतें बिल्कुल कम कर दी, मुख्यमंत्री के पास तो बचा ही कुछ नहीं करने के लिए। अब जम्मू कश्मीर का जब मुख्यमंत्री बनेगा तो करेगा क्या? अगर हम ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स, जिन्हें 31 अक्टूबर 2019 को जब जम्मू कश्मीर यूटी बन गई, 27 अगस्त 2020 को transaction of government business of the government of union territory of Jammu Kashmir, ये कानून जो है, ये रूल्स नोटिफाई किए गए। इन कवानीन के मुताबिक जम्मू कश्मीर का वो मुख्यमंत्री जिस मुख्यमंत्री के पास, जो मुख्यमंत्री इन रूल्स से गवर्न होता था, जिन रूल्स को हम Jammu Kashmir government business rules कहते थे, और ये लगभग अगर इन रूल्स की मैं बात करूं तो अगर टोटल पेजेस की ही मैं बात करूं तो ये टोटल पेज लगभग सैंतीस पेज के ऊपर ये कानून था। इसमें चीफ मिनिस्टर की दो शेड्यूल थे जिनमें सिर्फ चीफ मिनिस्टर की ताकतें बताई गई थी कि चीफ मिनिस्टर क्या क्या कर सकता है।
दो शेड्यूल थे जिनमें यह बताया गया था कैबिनेट की ताकतें क्या होंगी। लेकिन अब जब मुख्यमंत्री बनेगा तो मुख्यमंत्री के पास, जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री के पास कोई वो ताकत नहीं होगी जो ताकतें जम्मू कश्मीर का मुख्यमंत्री जम्मू कश्मीर के यूनियन टेरिटरी बनने से पहले एंजॉय किया करता था। उसमें सबसे अहम ताकत है जम्मू कश्मीर का मुख्यमंत्री बनते ही प्रोटोकॉल के हिसाब से मंत्री जी के पीछे भी चार चार पांच पांच एस्कॉर्ट की गाड़ियां घूमा करती थी। कुछ एमएलए होते थे, उनके पीछे भी एस्कॉर्ट की चार चार गाड़ियां घूमा करती थी। जिले के एसपी को बताया जाता था कि मंत्री जी नहीं, एमएलए साहब आने वाले हैं, फौरन हाजिरी दीजिए। एसएसपी साहब भी हाजिरी देने आते थे, डीएसपी भी हाजिरी देने आता था, थानेदारों की तो मजबूरी थी हाजिरी देना। अब इस बदले हुए जम्मू कश्मीर में जिस समय मुख्यमंत्री बनेगा तो मुख्यमंत्री के पास कोई ऐसी ताकत नहीं है जिस ताकत के जरिए वो गृह मंत्रालय, गृह विभाग को यह कह सकें कि आप मेरी सिक्योरिटी रिव्यू कीजिए और मेरे पास अगर आज एक्स है तो मुझे जेड प्लस प्लस दीजिए या जेड प्लस दीजिए। किसी एमएलए को अगर गाड़ी चाहिए होगी या किसी एमएलए को अगर एनहांस सिक्योरिटी प्रोटोकॉल चाहिए होगा, वो डीजीपी और गृह विभाग की मंजूरी पर निर्भर होगा और डीजीपी और गृह विभाग तब मंजूरी देंगे जब उस मंजूरी के लिए लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, अगर उस समय अगर वो लेफ्टिनेंट गवर्नर होंगे या जो भी जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर होंगे, उनका एग्रीमेंट होगा कि ठीक है जी, आप बिल्कुल आप का सिक्योरिटी एनहांस कर दिया जाएगा। तो पहली बात तो ये कि गाड़ियों का जिन्हें शौक है कि हम मंत्री बनते या हम एमएलए बनते ही कोई दस दस गाड़ियां हमारे पीछे घूमेंगी, जो आज नहीं घूम रही है। कई जगहों पर मैंने सुना भी, ये कह भी रहे हैं कि जनाब आते ही देख लीजिएगा, ये जो आज हमको पुलिस की गाड़ियां जिप्सियां नहीं मिल रही, मिल जाएंगी हमें उस वक्त। ये चीज जरा, ये काम जरा मुश्किल है, क्योंकि ये एक शेड्यूल में हुआ करता था चीफ मिनिस्टर के, आ, उसको शेड्यूल फोर कहते हैं, शेड्यूल थ्री और फोर। अब जाहिर सी बात है दो शेड्यूल्स में सारी कहानी खत्म हो चुकी है और उन दो शेड्यूल्स में कहीं पर यह ताकत नहीं है। तो सिक्योरिटी रिव्यू के बाद और इस बात का ख्याल करते हुए कि कितना खतरा है और सीआईडी के इनपुट्स की बिना पर यह तय होगा कि किस वीआईपी को, किस मंत्री को, किस एमएलए को, किस एम, किस एमएलए को कितनी सिक्योरिटी मिलेगी। उसके बाद एक और ताकत हुआ करती थी चीफ मिनिस्टर के पास, वो ताकत ये हुआ करती थी कि वो अपॉइंट भी कर सकते थे, रेजिग्नेशन पर भी फैसला ले सकते थे और एडवोकेट जनरल को निकालने की ताकत भी हुआ करती थी चीफ मिनिस्टर के पास। ये ये चीफ मिनिस्टर की कैबिनेट के पास ये ताकत थी कि वो उस पर सोच विचार करके प्रपोजल तैयार करके गवर्नर को भेज सकते थे। अब इसमें मामला ये यूं हो चुका है, अब ये ताकत चीफ मिनिस्टर के पास नहीं है। आप एडवोकेट जनरल को अपॉइंट करने की ताकत तो है, पर निकालने की ताकत उनके पास नहीं है, उनकी तो क्या कैबिनेट के पास नहीं है।
इसी तरीके से Jammu Kashmir public service commission को लेकर आपने चेयरमैन को, मेंबर्स को, एडिशनल सेक्रेटरी को, ज्वाइंट सेक्रेटरी को हटाना होता था तो ये काम पहले जम्मू कश्मीर की कैबिनेट किया करती थी। अब कैबिनेट के पास ये ताकत भी नहीं है। उसके बाद पब्लिक सर्विस कमीशन ने कोई रिकमेंडेशन दी है, उस रिकमेंडेशन को लेकर सरकार का मानना है कि रिकमेंडेशन ठीक नहीं है। पहले ये ताकत कैबिनेट के पास थी कि वो प्रपोजल ला सकते थे और उन रिकमेंडेशंस पर फैसला ले सकते थे, अब वो फैसला नहीं ले सकते। इसके अलावा अपॉइंटमेंट और प्रमोशन के प्रपोजल चीफ सेक्रेटरी का, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी का, या उसके अलावा ऑल इंडिया सर्विस कैडर के ऑफिसर्स का, एचओडीज का, ये प्रपोजल भी कैबिनेट में लाया जा सकता था, लेकिन शेड्यूल में कहीं अब इसका जिक्र नहीं है, तो ये ताकत भी अब मुख्यमंत्री के पास नहीं। Devcom, district development commissioner, deputy commissioner, इनको लगाने की, एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल, डीआईजी, इनको लगाने की ताकतें थी, वो ताकतें भी अब नहीं है। उसके अलावा और एंटी करप्शन कमीशन की रिपोर्ट, अच्छा उसके अलावा उसके अलावा किसी गजटेड सर्विस को आप एक्सटेंशन देना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि ऑलरेडी कोई सर्विस में है, जैसे आपको याद होगा कि कॉन्ट्रैक्चुअल बुनियादों पर लोग लगाए गए, डेपुटेशन पर लोग लाए गए, एक्सटेंशन दी गई, वो ताकतें भी अब चीफ मिनिस्टर के पास नहीं है। उसके अलावा थर्ड शेड्यूल में कुछ केसेस, कुछ मामले हुआ करते थे जो सीधा चीफ मिनिस्टर को सबमिट हुआ करते थे चीफ सेक्रेटरी के जरिए। अब कोई भी मामला थर्ड शेड्यूल में जो था पहले, अब वो मामला चीफ मिनिस्टर के पास जाएगा ही नहीं। उसकी वजह यह है कि अब ये थर्ड शेड्यूल रहा ही नहीं है। इसमें अपर और lower age limit government service में तब्दील करने का केस, उसको लेकर थर्ड शेड्यूल में पावर चीफ मिनिस्टर के पास थी और चीफ सेक्रेटरी के जरिए प्रपोजल चीफ मिनिस्टर के पास जा सकता था और यह बाजाबता डिफाइंड पावर थी, लेकिन अब ऐसा कुछ भी नहीं है। उसके अलावा एडवाइजरी बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट करना उन लोगों के लिए जिन लोगों की जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है ट्रायल के बगैर, अब ये ताकत भी चीफ मिनिस्टर के पास नहीं है। को कुछ ऐसे मामले जिन मामलों से जम्मू कश्मीर की सुरक्षा व्यवस्था असरअंदाज हो सकती है, इस मामले को भी अब चीफ मिनिस्टर, चीफ सेक्रेटरी के जरिए कोई ऐसा मामला चीफ मिनिस्टर की जेर गौर नहीं लाया जाएगा। गवर्नर की पर्सनल एस्टैब्लिशमेंट को लेकर मामला सीधा चीफ मिनिस्टर के पास चीफ सेक्रेटरी के जरिए जाते थे, अब वो भी नहीं जाएंगे। रूल्स को रिलैक्स करने की ताकत अब चीफ मिनिस्टर के पास नहीं है। उसके अलावा एक पीरियोडिक इंटेलिजेंस समरी थी जो होम डिपार्टमेंट से चीफ मिनिस्टर के पास जा, जाया करती थी, शेड्यूल में नहीं है, चीफ मिनिस्टर के पास नहीं जाएगी। उसके अलावा प्रीमैच्योर रिटायरमेंट के केसेस, ये भी पहले शेड्यूल तीन में ताकत चीफ मिनिस्टर के पास थी, लेकिन अब यह ताकत चीफ मिनिस्टर के पास नहीं रही है। ये वो ताकतें थी जिन ताकतों से जम्मू कश्मीर का मुख्यमंत्री एक पावरफुल मुख्यमंत्री हुआ करता था, लेकिन अब ये ताकत कोई भी चीफ मिनिस्टर के पास नहीं है। उसके अलावा सेक्शन 34 के अंदर एक ताकत थी चीफ मिनिस्टर के पास कि वो माफी दे सकते थे, किसी को सजा हुई है उसको कम्यूट कर सकते थे, ना वो ताकत भी नहीं है। उसके अलावा वो केसेस जिनसे शेड्यूल कास्ट और बैकवर्ड क्लासेस के इंटरेस्ट पर असर असर हो पड़ सकता है, वो चीफ मिनिस्टर के पास जाते थे। चीफ मिनिस्टर के पास ये ताकत थी जो गवर्नमेंट को वो पॉलिसी इश्यूज पर भेज सकते थे, लेकिन अब ये ताकत भी नहीं है, ताकत अब लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास है। तो कुलेतन ये कि वो ताकतें जिन ताकतों से जम्मू कश्मीर का चीफ मिनिस्टर एक, एक मजबूत चीफ मिनिस्टर माना जाता था, उसमें से कोई भी ताकत चीफ मिनिस्टर के पास नहीं है। अब जब आप कार्यालय में आएंगे तो दूसरी बड़ी दिक्कत यह होगी, केवल 10 मंत्री बनेंगे, 96, छियानवे मेंबर, मेंबर्स होंगे लेजिस्लेटिव असेंबली में, जिसमें से 90 इलेक्टेड होंगे और 6 नॉमिनेटेड होंगे। 96 को आपने 10 से डिवाइड करना है, क्योंकि 10% of the strength of the legislature आपका, आपका काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होगा, तो टोटल मंत्री बनेंगे 10। अब इन 10 मंत्रियों में से एक होगा मुख्यमंत्री और 9 होंगे मंत्री। बीजेपी में अगर सीनियर नेताओं की बात की जाए तो एक लंबी फहरिस्त है, नेशनल कॉन्फ्रेंस में सीनियर नेताओं की बात की जाए तो एक लंबी फहरिस्त है। सबका, सबको मंत्रालय का और मंत्रिमंडल का एक्सपीरियंस है, जबरदस्त एक्सपीरियंस है। ऐसे ही पीडीपी में है, ऐसे ही पीपल्स कॉन्फ्रेंस में, और ऐसे ही जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी में, ऐसे ही कांग्रेस में, ऐसे ही अन्य दलों में। अब इन सारे दलों में एक्सपीरियंस लोग तो मौजूद हैं, लेकिन बीजेपी को 5 महारथी ढूंढने हैं अपने, जिन्हें वो मंत्री बनाए। जो भी अन्य दल बीजेपी के साथ होगा उन्हें 5 महारथी ढूंढने हैं। मान लीजिए कांग्रेस की सरकार बनती है एनसी के साथ, तो कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस को मिलकर 10 लोग ढूंढने हैं जो 90 लोगों की नुमाइंदगी करेंगे। पीपुल्स कॉन्फ्रेंस की अपनी पार्टी की किसी और पार्टी की सरकार बनती है, 3 पार्टियां मिलकर सरकार बनाएंगे तो खाते में किसी का कुछ भी नहीं आएगा, क्योंकि बनने 10 लोग हैं, तो 3 पार्टियों की सरकार बनाने का कोई मतलब ही नहीं बनता। फिर तो यह हाल होगा कि दो-दो लोग बनेंगे मंत्री 3 पार्टियों से, वो 6 हो जाएंगे, या मान लीजिए 3-3 बनेंगे, तो मान लीजिए जिसके 25 एमएलए होंगे, केवल 3 मंत्री, 22 बेचारे बेकार बैठेंगे क्या? और ये 22 में भी ज्यादातर सीनियर होंगे। अब जूनियर बने तो उनका नुकसान, सीनियर बने तो उनका नुकसान। कई पार्टियों से बड़े सीनियर लीडर अपनी पार्टियां छोड़ के अलग-अलग पार्टियों में इसी चक्कर में गए कि यहां नहीं बने वहां मंत्री बन जाएंगे। अब अगर उन पार्टियों ने अंत मौके पे यह तय किया कि वह मंत्रिमंडल में तो वो लोग जाएंगे जो पार्टी के बेसिक सदस्य रहे हैं, लंबे साल से पार्टी के साथ चलते हैं, वही मंत्री बनेंगे, तो आपकी तो ना क्वालिफिकेशन ना डिस्क्वालिफिकेशन, ना आप मंत्री तो ना आप संतरी। और ऊपर से मुसीबत ये कि पीएसओ भी मांगने हैं तो उसके लिए होम डिपार्टमेंट के पास जाना है, और होम डिपार्टमेंट के साथ भी अगर आपकी अच्छी अंडरस्टैंडिंग होगी तो ही वो 4 लोग मिलेंगे, वरना वो 4 लोग भी नहीं मिलेंगे। उसके बाद ये है मुख्यमंत्री की ताकतें जो जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में बनेगा। ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स जिन जो गवर्न करते थे पहले जम्मू कश्मीर को, उसमें चार शेड्यूल थे। अब जो ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स है उसमें केवल दो शेड्यूल है। और आईएएस ऑफिसर्स को ट्रांसफर करने की, स्टेट एंटी करप्शन ब्यूरो को का लेखा जोखा देखने की, उसमें प्रमोशंस, पोस्टिंग्स, कौन रहेगा कौन नहीं रहेगा, किसको कैसे, वो सारा सिलसिला अभी एंटी करप्शन ब्यूरो का लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास होगा। और सबसे बड़ी ताकत लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास ये पावरफुल, वो ये कि कैबिनेट का, पहले जब कैबिनेट मीटिंग हुआ करती थी तो कैबिनेट मीटिंग का एजेंडा तैयार किया करते थे जीएडी सचिव, और अलग-अलग जो डिपार्टमेंट है उनके एचओडीज अपना अपना एजेंडा जीएडी में भेजते थे। फिर जीएडी वाले उस सारे एजेंडे को जमा करके सीएस के पास ले जाते थे। सीएस उस एजेंडे को लेकर चीफ मिनिस्टर के साथ बैठते थे और पूरी कैबिनेट बैठती थी और फैसले लिए जाते थे। अब जानते हैं क्या होगा? अब यूं होगा कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होगी, होगी दस लोग, कमरा बहुत बड़ा है मुख्यमंत्री के कमरे के साथ, जम्मू में भी और कश्मीर कमरा बहुत बड़ा है। उस बहुत बड़े कमरे में केवल दस लोग नहीं बैठे होंगे, दस तो मंत्री और चीफ मुख्यमंत्री, एक बैठेंगे वहां पर चीफ सेक्रेटरी और दूसरे बैठेंगे वहां पर लेफ्टिनेंट गवर्नर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी, क्योंकि वो ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं अब कैबिनेट के, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के। और जिस दिन चीफ सेक्रेटरी साहब की तबीयत खराब हुई, बुखार जुकाम हुआ या वो नहीं आ सके, उस दिन बैठेंगे वहां पर ज्वाइंट सेक्रेटरी और वो होंगे उस दिन सेक्रेटरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के। तो यानी आपका एजेंडा तैयार होकर, पहले बहुत खुफिया रहता था, बड़ी बार गवर्नरों को सरप्राइज मिलता था कि जनाब ये अफसर कहां से पोस्ट हो गया। अब ऐसा कुछ नहीं होगा। अब एजेंडा तैयार होगा तो ज्वाइंट सेक्रेटरी को भी पता होगा, चीफ सेक्रेटरी को भी पता होगा, यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर को एजेंडे की पूरी जानकारी होगी। और किसी भी एजेंडे के ऊपर अगर वो आपके साथ सहमति नहीं रखते, आपका एजेंडा फेल हो जाएगा। तो अब आप सोचिए, जिस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में काउंसिल के सचिव खुद प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू गवर्नर हो और उसके बाद चीफ सेक्रेटरी चीफ मिनिस्टर के साथ काम जरूर करेंगे, लेकिन अधीन होंगे लेफ्टिनेंट गवर्नर के। अधीन का मतलब यह कि उनकी पोस्टिंग प्रमोशन पोस्टिंग से लेकर बाकी तमाम मामलात के फैसले करेंगे लेफ्टिनेंट गवर्नर। तो जरा सोचिए, आप तो जानते हैं कि बाबू लोगों का तो तबीयत ऐसी है और उनकी मजबूरी है, तबीयत भी मजबूरी, मजबूरी उनकी यह है कि they will always be loyal to the chair. अब यहां चीफ मिनिस्टर की चेयर ही इतनी कमजोर है तो वो क्या करें। उसके बाद अंत में अब हो सकता है जो मंत्रिमंडल में लोग आने वाले हों, उनको हो कि भाई चलो आईएएस अफसर हमारे हाथ में नहीं, उनको ट्रांसफर नहीं कर सकते, सीनियर ऑफिसर्स हमारे हाथ में नहीं, उनको ट्रांसफर नहीं कर सकते, पुलिस वालों को तो पूछ ही नहीं सकते। और पुलिस वालों का तो हाल यह है कि थानेदार से भी मत भिड़िएगा, थानेदार से भी मत भिड़िएगा। इसलिए थानेदार थानेदार से आपको भिड़ना नहीं है क्योंकि थानेदार आपके अधीन नहीं है। थानेदार पर पूरा कंट्रोल जो है वो पुलिस विभाग का, पुलिस विभाग के डायरेक्टर जनरल का होगा। सीआईडी विभाग के किसी आदमी को भी नाराज मत कीजिएगा, किसी विभाग के किसी आदमी को नाराज मत कीजिएगा। कारण उसका यह है कि वो जो आप कहा करते थे हम एमएलए, हम ये, हम वो, हम फलाना है, मंत्री हैं, वो आप कह नहीं सकते आप, क्योंकि होम डिपार्टमेंट आपके अधीन नहीं है। वो सारे फैसले और थानेदार आजाद है, मुकम्मल तौर पर आजाद, वो जैसे चाहे वैसे फंक्शन करें, डीएसपी जैसे चाहे वैसे फंक्शन करें। और अब यह भी नहीं होगा कि जनाब हमने फलानी जगह रिबन कटिंग करने जाना है, क्योंकि आपने पीछे एक जमाना वो भी था, नाई की दुकान पे भी रिबन कटिंग करने एमएलए चले जाया करते थे, और वहां पर बड़ी बार अजीब गरीब सीन होता था, एक बड़ा सीनियर पुलिस का अफसर भी वहां बेचारा खड़ा होता था, और कई बार उसको बुरा भी लगता था कि भाई ये मेरे प्रोटोकॉल में नहीं हूं, मैं अपने दफ्तर में बैठूं, अपना काम करूं, मैं कहां लग गया था रिबन कटिंग में। अब उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है सीनियर अफसर की कि वो अपना कामकाज छोड़कर एमएलए साहब वहां पर रिबन काटने आए, वहां पर हाजिरी दे दे। थानेदार का काम होगा बंदोबस्त करना। बंदोबस्त से आप बात समझ गए होंगे। बंदोबस्त का मतलब ये शांति व्यवस्था बनी रहनी चाहिए। यदि शांति व्यवस्था नहीं बनी रही है, शांति व्यवस्था भंग हो गई, तो अब थानेदारों का अंदाज अपना होगा, उनका स्टाइल काम करने का अलग होगा, क्योंकि यूनियन टेरिटरी की सरकार है। और आगे अब मान लीजिए ये पुलिस, ये एडमिनिस्ट्रेशन सब, और ये बड़ा अजीब लगता है मुझे, पढ़े लिखे लोग इतनी बड़ी बड़ी पार्टियों में, वकील, बहुत जबरदस्त काबिल लोग, और मैं हैरान इसलिए होता हूं क्योंकि इन काबिल लोगों ने जिन्होंने इस, इस जम्मू कश्मीर को पिछले 40 साल चलाया, ये चिल्लाना शुरू हो गए पिछले दिनों, जब ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स में क्लैरिटी लाने के लिए केंद्र सरकार ने कहा कि भैया आईएएस अफसरों की ट्रांसफर आप नहीं करोगे, एलजी करेंगे। चिल्लाना शुरू कर दिया, जनाब सब ताकतें ले ली, खत्म हो गया, हम जम्मू मिल रहे हैं, वहां मिल रहे हैं, कहीं नहीं मिले। अब तो सुनने में है डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने साफ कर दिया, अपने अपने लड़ो, हमने अपनी पार्टी से लड़ना है, आप अपनी से लड़ो, अपनी पार्टी से नहीं, नेशनल कॉन्फ्रेंस से। अब तो मुसीबत होगा, अपनी पार्टी भी नहीं कह सकते। तो आप अपनी आप, आप अपनी चाल चलो, हम अपनी चाल चलते हैं, सब अपना अपना लड़ते हैं, क्योंकि आप जानते हैं ना राजनीति है। और डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का तो बड़ा मशहूर है वो कि भाई राजनीति में कोई परमानेंट दुश्मन नहीं, कोई परमानेंट दोस्त नहीं, ठीक है जी। तो बीजेपी के साथ कोई परमानेंट दुश्मनी तो है नहीं, दोस्ती भी हो सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है। और नेशनल कॉन्फ्रेंस को यह भी यकीन हो चुका है कि हवा हमारी चल रही है, हवा हमारी इतनी चल रही है कि हम हवा हवा में हैं, तो इसके चलते सरकार तो हमारी ही बनेगी, जिसके साथ भी बनेगी, तो वो तय है। तो उसके चलते डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने तो जाहिर सी बात है वो एक मंजे हुए खिलाड़ी हैं, समझते हैं राजनीति को, तो सवाल ही पैदा नहीं होता वो कोई अलायंस करें या कुछ और करें। अब बात आई करेंगे क्या, ट्रांसफर किसको करें। ट्रांसफर बड़ा जरूरी है क्योंकि ट्रांसफरों पे ही मसला सारा है। एक हमारे उप मुख्यमंत्री हुआ करते थे साल 2009 से 2014 तक, उन्हें मिला एजुकेशन का मंत्रालय। जब वो एजुकेशन के मंत्री हुए तो यकीन मानिएगा कि 9 डायरेक्टर उनके 3 साल में चेंज हो गए। क्यों? ट्रांसफर। ट्रांसफरों से बड़ा प्यार हमारे मंत्रियों को। तो आइए अब ट्रांसफर पर बात करें। मान लीजिए अब आपको इंजीनियरों को ट्रांसफर करने की ताकत आपके पास, नायब तहसीलदार, तहसीलदार, पटवारी, पटवारी से नीचे या इसी तरीके से पीएचई में आइए, सुपरवाइजर ट्रांसफर करने की ताकत आपको, क्लर्क ट्रांसफर करने की ताकत आपको, जेई एडब्ल्यू का ट्रांसफर करने की ताकत आपको। उसमें भी मान लीजिए आपने आते ही एक साथ कोई 100 एडब्ल्यू ट्रांसफर कर दिए, आपने सारे एक्सीएन ट्रांसफर कर दिए, सब कर दिए, और किसी अकलमंद ने जाकर लेफ्टिनेंट गवर्नर से यह कहा कि जनाब ट्रांसफर इंडस्ट्री दोबारा खुल गई है, चर्चा हो रही है चारों तरफ, तो इसको इंडस्ट्री को बंद करना जरूरी है। तो लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन के कानून के तहत और transaction of business of the government of union territory of Jammu Kashmir rules 2019 के तहत ताकत है कि वो बाजाबता मंगवा सकता है आपका ट्रांसफर ऑर्डर, और सचिव जी से कह सकता है, सचिव यानी सेक्रेटरी साहब को कह सकता है इसे करिए आप कैंसल। क्यों? क्योंकि मुझे लगता है कि ठीक तरीके से बना नहीं है ये। तो कैंसल करने की और उस ऑर्डर पर अपना ओपिनियन देने की और उस ओपिनियन देकर उस ऑर्डर को कैंसल कराने की ताकत भी लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास है। और उसके बाद आई बात ठेकों की। अब आई बात ठेकों की। अच्छा, एक और चीज हो गई, ये भी बड़ा मसला हो गया जी। अब आप किसी की अपॉइंटमेंट भी नहीं कर सकते। एक ताकत थी मुख्यमंत्री के पास, जिस ताकत के तहत वो अपॉइंट कर सकते थे, किसी को भी मुलाजिम लगा सकते थे, कोई पूछने वाला नहीं था, जिसको मर्जी उसको लगाओ। आप लगा सकते थे इधर कॉर्पोरेशनों में लोगों को, जिसको मर्जी लगाओ, कोई पूछने वाला ना। अब ना होगा ऐसा, क्योंकि अब आपको ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स में यह कहा गया है कि कोई भी प्रपोजल जो आप लाएंगे, कोई भी ऐसा प्रपोजल जो आप लाएंगे जिसमें आपने नौकरी देनी होगी, किसी की नौकरी पक्की करनी होगी, सर्विस की कोई कंडीशन चेंज करनी होगी। अब यह कहा गया है कि जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट को आप हर मामले में कंसल्ट करेंगे, यानी अब आप अपनी मर्जी से किसी को नौकरी भी नहीं दे सकते। सिफारिश करेंगे, सचिव साहब की मर्जी हुई तो होगा, नहीं मर्जी हुई तो कुछ नहीं होगा। यह भी एक मसला, ये बड़ा मसला है। उसके बाद एक सबसे बड़ी मजेदार बात, हर, जब इससे पहले जम्मू कश्मीर एक राज्य था, उसमें मिनिस्टर इंचार्ज होता था डिपार्टमेंट का, और उसके बाद वो रिस्पॉन्सिबल भी होता था डिपार्टमेंट के सारे कामकाज के लिए। अब ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स ये कहते हैं कि आप डिपार्टमेंट के इंचार्ज जरूर हैं, लेकिन डिपार्टमेंट के मुखिया सचिव साहब हैं, आप इंचार्ज हैं। यानी आपका काम है लोक सेवा करना, आपका काम है पानी का नलका लगवाना, बिजली का कनेक्शन लगवाना, लोगों की पेंशन लगवानी, सड़क बनवानी, कहीं नाल, कहीं पानी आ गया, अभी आया था पानी, लोग बड़े परेशान थे, वो पानी निकलवाना, म्युनिसिपैलिटी से ठीक काम करवाना, वो भी तब तक जब तक म्युनिसिपैलिटी कॉर्पोरेशन नहीं बनती। जब कॉर्पोरेशन बनी उधर भी आप दखलंदाजी नहीं कर सकते। पंचायत बन गई, गांव में भी नहीं घुस सकते आप। डीडीसी तो है अभी 2026 तक रहेंगे, उनके काम में भी इंटरफेयर नहीं कर सकते आप, वहां भी एक सहायक के तौर पर आपको जाना है। ताकतें वहां डीडीसी के पास हैं, कागजात में आप ओपिनियन अपना दे सकते हैं, उसके आगे की ताकत आपकी कोई नहीं, ताकतें डीडीसी के पास हैं। तो म्युनिसिपैलिटी और कॉर्पोरेशन जब तक नहीं बनती तब तक आप ऑल पावरफुल। किन कामों में? काम करवाने के लिए, सड़क बनवाइए, बिजली पानी लोगों के घरों में पहुंचाइए, स्वास्थ्य की सुविधाएं बेहतर करवाइए। हाँ, बिजली के कॉन्ट्रैक्ट, ये बड़ा मजा है, मजेदार बात है जी। आप ये भी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्टों के ठेकों को लेकर बड़ी मारामारी हुआ करती थी, बड़ा सरदर्द था। और मुझे ये भी याद है, तकरीरें सारी याद है, अली मोहम्मद सागर ने जब वो मन, जब वो विपक्ष में हुआ करते थे 2002 और 2008 के बीच में आरोप लगाया करते थे मुजफ्फर हुसैन बेग के ऊपर, सावला कोट में पैसे खा गए आप, सावला कोट में पैसे खा गए आप। फिर वो साल 2009 से लेकर 2014 तक मंत्री रहे, कभी उन्होंने सावला कोट की बात नहीं की, न कभी किसी पीडीपी नेता के ऊपर कोई केस बना के आपने सावला कोट में किक बैक्स लिए थे। फिर 2009 से 14 तक नेशनल कॉन्फ्रेंस के ऊपर आरोप लगे कि आपने किक बैक्स ले लिए, आपने क्या कहते फलाने प्रोजेक्ट में किक बैक्स ले लिए। ठेके अब आप नहीं कर सकते बड़े वाले, आपके पास पावर नहीं है। आप कैबिनेट में अपने डिस्कस कर सकते हैं और आपके उस डिस्कशन को पलटने की ताकत लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास है। उसके बाद कुछ मामले हैं जो सीधा लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास ही जाएंगे चीफ सेक्रेटरी के जरिए, और इन मामलों में चीफ मिनिस्टर के कान में बात सुनाई जाएगी। मतलब कि आपको आपके, क्योंकि ई मोड पे सब कुछ है, आपको ई मोड पे एक फाइल दिखेगी, उस फाइल में आपको दिखेगा कि ये ये मामले हैं, लेकिन आप उन मामलों में हस्तक्षेप नहीं कर सकते। वो एलजी लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास जाएंगे और उन मामलों में लेफ्टिनेंट गवर्नर ही फैसला लेंगे। अब एक और मजेदार ताकत थी जो पहले चीफ मिनिस्टर के पास थी।
केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट अगर कोई भी चिट्ठी भेजती, किसी जगह सरकार की कमी कमजोरी निकालती, डांट डपट करती सरकार को, वो चिट्ठी पहले मुख्यमंत्री के पास आती थी, उधरी दब जाती थी, एलजी के दफ्तर वो चिट्ठी जाती नहीं थी। अब ना होगा ऐसा, चिट्ठी आएगी आपके पास भी और एलजी के पास भी। आपके दफ्तर से लीक नहीं हुई तो एलजी के दफ्तर से लीक हो जाएगी और हमारे जरिए जनता तक पहुंचेगी। अब आगे चलिए, अब एक और ताकत जो पहले केवल और केवल चीफ मिनिस्टर के पास थी, अब नहीं होगी। वो था, मान लीजिए झगड़ा हो गया केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में, आपने कह दिया हुर्रियत वालों से बात करनी है, राज्य सरकार ने कहा हुर्रियत वालों से तो बात होकर रहेगी, हम करेंगे, केंद्र ने कहा हम नहीं करने देंगे, झगड़ा हो गया आपके बीच में। ये झगड़े में जो आपकी वार्तालाप होगी ना केंद्र के साथ, वो एलजी साहब के पास सब जाएगी और अंतिम फैसले लेने का अधिकार जो है वो एलजी साहब के पास ही है। ये भी मसला, ये भी मामला जो है ठीक नहीं है। उसके बाद ये चीफ मिनिस्टर की सारी ताकतें, और जहां आप पढ़िएगा वहां पढ़ेंगे हर मामले में अब आपको लॉ डिपार्टमेंट से राय लेनी, बिना लॉ डिपार्टमेंट के कुछ नहीं होगा। बिल बनाना है तो पूछना है, कोई बिल लाकर देता है आपको कि जनाब ये बिल है, इसको इंट्रोड्यूस कीजिए, पास करना है, ना ना, पहले लॉ डिपार्टमेंट, लॉ डिपार्टमेंट से आपको इजाजत मिलेगी तो आप बिल लाएंगे, ठीक है जी। उसके बाद लेफ्टिनेंट गवर्नर के दफ्तर से कोई लेना देना नहीं होगा आपका। आप ना पूछ सकते लेफ्टिनेंट गवर्नर को, बताइए क्या कर रहे हैं आप। आप चाय पानी का बंदोबस्त भी वहां नहीं कर सकते, माफ कीजिएगा, कोई बुरा मत मानिएगा, कोई सोचेगा कोई कि भाई आपने जुबान बड़ी गलत इस्तेमाल की। मेरा चाय पानी से मुराद ये कि उनके दफ्तर का बजट तक आप नहीं देख सकते, आप ये भी तय नहीं कर सकते कि इतने पैसे आपको देंगे, इतने नहीं देंगे, आपका ये रोक लेंगे या आपका ये रोक लेंगे। आप उनका कुछ नहीं रोक सकते, लेकिन आपका सब कुछ रुक सकता है। और वो मेरे साथी भी बता रहे हैं, वो एक बड़ा मशहूर है पाकिस्तान का एक सीरियल है लूज टॉक, उसमें वो एक लाइन बोलते हैं, कहते हैं कि माफ कीजिएगा कभी कभी इधर उधर निकल जाते हैं, तो वो इधर उधर थोड़ा सा हम भी निकल जाते हैं। तो ये आपको मैं बता रहा हूं क्योंकि भावी मुख्यमंत्रियों को ये सारी चीजें पता होनी चाहिए, और भावी मुख्यमंत्रियों को यह भी पता होना चाहिए कि अब Jammu Kashmir public service commission के साथ आपका कोई लेना देना नहीं। भावी मुख्यमंत्रियों को यह भी पता होना चाहिए कि आप अगर कोई भी बिल लाना चाहेंगे, पहले कानून यह था कि आप असेंबली में एक बिल को इंट्रोड्यूस करते, आपने एक बार बिल पास किया, बिल पास होने के बाद गवर्नर के पास गया, गवर्नर ने एसेंट नहीं दिया, बिल आपके पास वापस आता था, आप दोबारा पास करते थे, फिर गवर्नर की मजबूरी थी उस पर हस्ताक्षर करना, बिल को असेंट देना।
अब कहानी पलट गई है भाई, बिल्कुल पलट गई है। कहानी यूं हो गई है कि अब आप बिल करेंगे पास, बिल जाएगा लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास, फिर बिल आएगा वापस, फिर आप करेंगे पास, फिर जाएगा एफ लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास। अब दूसरी बार लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास जाएगा तो उनको ताकत देता है जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट, बिल को भेजिए राष्ट्रपति के पास, महामहिम राष्ट्रपति के पास बिल जाएगा। बिल जब उनके पास पहुंचेगा टेबल के ऊपर तो महामहिम राष्ट्रपति कहेंगे भाई इसके अंदर ये खामियां खामियां हैं, कमियां हैं, वहां से आएगा वापस एलजी के पास, एलजी से फिर वो बिल आएगा आपके पास। अब अगर आपने बिल दोबारा उसी शक्ल में पास किया जैसे आपने पहले भेजा था तो बिल जाएगा फिर एलजी के पास, फिर जाएगा राष्ट्रपति के पास, लेकिन बिल पास नहीं होगा। अब आप खुद सोचिए, दो बार आपने बिल पास किया, वो कितनी बार घूमेगा लेकिन पास नहीं होगा, एसेंट नहीं मिलेगी। मनी बिल के अलावा मनी बिल में भी आपको शर्त रख दी गई है कि आप जब मनी बिल को लेकर, मनी बिल भी अगर आप लाते हैं उसको भी पूरा एग्जामिन करेगा लॉ डिपार्टमेंट कि यह मनी बिल है भी कि नहीं है। क्यों? बड़ी बार ऐसा भी हुआ कि आपने असेंबली में बिल लाया, वो था नहीं मनी बिल, आपने जबरदस्ती मनी बिल बनाया और बिल पास कर लिया। ठीक है जी, अब ना होगा ऐसा, अब ये चलेगा नहीं, अब ये सिलसिला भी बंद हो गया। तो कुल मिलाकर बात यह है कि 10 मंत्रियों के मंत्रिमंडल के मुख्यमंत्री केवल और केवल वही काम करेंगे जिन कामों के लिए मुख्यमंत्री बनते बनने चाहिए थे। यानी क्या काम करेंगे? लोक सेवा। लोक सेवा का मतलब यह हो गया कि अब जनता जनार्दन की सेवा ही आपका काम है, सुबह से लेकर शाम तक। जनता जनार्दन की सेवा क्या? वो सेवा ये, जैसे मैंने आपको बताया, सड़कें टूटी हैं तो बनवाइए, डंगे गिर गए हैं तो डंगे लगवाइए, कहीं बाढ़ आई है तो राहत पहुंचाइए, और उसके अलावा बिजली लोगों के पास है कि नहीं है। बिजली के खंभे शहर में बहुत लग गए हैं, लेकिन खंभे पर बिजली के बल्ब नहीं है, वो बल्ब लगवाने, वो सारी, जब तक म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन नहीं बनती, कॉर्पोरेशन बन गई फिर आपका काम लेजिस्लेशन का, और लेजिस्लेशन के साथ में जो बाकी मांदा काम एमएलए के होते हैं वो काम। अब यूनियन टेरिटरी के एमएलए को एक और परेशानी होगी। आपको ये भी जानते हैं ना कि जम्मू कश्मीर के एमएलए बड़ा एक लंबा पैराफर्नेलिया लेके घूमते हैं। पैराफर्नेलिया का मतलब ये कि हर एमएलए को ये शौक होता है कि भाई अब मैं एमएलए बन गया हूं, एक पीएसओ, एक गाड़ी पीछे होनी चाहिए सिक्योरिटी की, एक आगे होनी चाहिए, एक गाड़ी मेरे घर में सरकारी होनी चाहिए, एक और गाड़ी सरकार की तरफ से आनी चाहिए जिसमें मेरे रिश्तेदार घूमे। अब वो भी नहीं हो पाएगा, ऐसा चलेगा नहीं। ऐसा इसलिए नहीं होगा क्योंकि अब आपको एक गाड़ी भी होम डिपार्टमेंट से लेनी है, और वो भी होम डिपार्टमेंट जब कन्विंस्ड होगा कि आपको एक पीएसओ की जगह वाकई आठ गार्ड्स की जरूरत है या आपको नफरी की जरूरत है, तो आपको नफरी मिलेगी, वरना, और नफरी भी at the sweet will of the lieutenant governor होगी। तो ये होंगी जम्मू कश्मीर के भावी मुख्यमंत्री और भावी एमएलए की ताकतें। और ये होंगी कब? जम्मू कश्मीर में चुनाव होना तय है और सभी भावी एस्पिरेंट मंत्री और एस्पिरेंट एमएलए जो हैं वो बिल्कुल तैयारी में। और मैंने आपको कहा कि मैं आजकल जो खबरें सुन रहा हूं, सर फटने की नौबत आ गई है। एक पार्टी में तो सर फटने की नौबत आ गई है। अब उनको बड़ा महसूस हो रहा है कि भाई हमने इतने सारे लोग ज्वाइन क्यों करवाए, रोज फोटो सेशन किए हमने, हाँ जी इस पार्टी के ये आज लोग हमारे पास आ गए, इस पार्टी के ये लोग हमारे पास आ गए। अब मुसीबत बन गई है कि अब वो सब आपके हैं और सब मैंडेट मांग रहे हैं, ये भी परेशानी है। दूसरी एक पार्टी है वो तो गदगद हो रही है, वो कह रही है भाई चुनाव कराओ हम ही आ रहे हैं। तीसरी एक पार्टी है वो कह रही है कि जब उस पार्टी के टूटेंगे हमारे यहां आएंगे तो हम जीत जाएंगे। वो कश्मीर बेस्ड पॉलिटिकल पार्टीज का तो आपको पता ही है कि वो तो एक अलग ही मूड में, एक अलग ही अंदाज में है। वो तो कह रही है रात को चुनाव होगा, सुबह हम मुख्यमंत्री बनेंगे और परसों हमने सरकार बना लेनी है। तो ये सारी चीजें हैं, लेकिन इसके बीच में मैंने आज आपको बता दिया कि lieutenant governor union territory of Jammu Kashmir में मुख्यमंत्री से लगभग 40% ज्यादा पावरफुल होंगे। गृह मंत्रालय, केंद्रीय गृह मंत्रालय के, केंद्रीय गृह मंत्रालय के गृह विभाग केंद्रीय गृह मंत्रालय के पास रहेगा। जम्मू कश्मीर का मुख्य सचिव और जम्मू कश्मीर का डीजीपी लेफ्टिनेंट गवर्नर और केंद्रीय गृह मंत्रालय तय करेंगे और जम्मू कश्मीर के डीजीपी और गृह विभाग तय करेंगे किस थाने में कौन थानेदार लगेगा और किस जिले में कौन एसएसपी लगेगा और किस जिले का कौन कमिश्नर होगा, यह तय करेंगे लेफ्टिनेंट गवर्नर। और देखिए विडंबना, एक जमाना था, मुझे याद है, डीओ लिखना पड़ता था गवर्नर को, राज्यपाल को डीओ लिखना पड़ता, चिट्ठी लिखनी पड़ती थी चीफ मिनिस्टर को कि जनाब मेरे पास स्टाफ नहीं है या मेरे पास ये दिक्कत है वो दिक्कत है, इसको दूर कीजिए। अब वक्त देखिए कैसा करवट बदला है। अब जम्मू कश्मीर के जो भी मुख्यमंत्री होंगे उन्हें अपने मंत्रियों के और साथ में अपने एमएलएज के और अपनी पार्टी के जो लीडरान होंगे उनकी सिक्योरिटी के लिए, उनके रहन सहन के लिए, उनके घूमने फिरने के लिए जितना भी पेरिफेरनेलिया चाहिए उसके लिए डीओ लिखना पड़ेगा लेफ्टिनेंट गवर्नर।